जज साहब, आपको पता है वैदिक आरक्षण वाले 15 प्रतिशत सवर्णों ने लोकसभा 2019 की बयालीस दशमलव सात प्रतिशत सीटों पर कब्जा कर रखा है। यह आलेख वरिष्ठ पत्रकार सिद्धार्थ रामू का है, जो हमने उनकी फेसबुक वॉल से साभार प्राप्त किया है, आप तक पहुँचा रहे हैं। सिद्धार्थ रामू लिखते हैं, वर्तमान लोकसभा 2019 में चुनकर आए कुल पाँच सांसदों में सवर्ण 232, ओबीसी 120, अनुसूचित जाति छियासी, अनुसूचित जनजाति बावन है। आबादी में करीब 15 प्रतिशत के बीच हिस्सेदारी रखने वाले सवर्णों का लोकसभा में प्रतिनिधित्व उनकी आबादी के करीब तीन गुना बयालीस दशमलव सात प्रतिशत है। आनुपातिक तौर पर देखें तो ओबीसी का लोकसभा में अनुपात बाईस दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है, जबकि मंडल कमीशन और अन्य आंकड़ों के अनुसार आबादी में इनका अनुपात बावन प्रतिशत है। अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों को उनकी आबादी के अनुपात में थोड़ा अधिक ही लोकसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त है, क्योंकि उनके लिए आरक्षण है। आखिर बावन प्रतिशत ओबीसी को अपनी आबादी के अनुपात से आधे से भी कम और सवर्णों को उनकी आबादी से तीन गुना अधिक प्रतिनिधित्व क्यों मिला हुआ है? मिलॉर्ड, लोकसभा में दलितों यानी कि अनुसूचित जाति जनजातियों का जितना प्रतिनिधित्व है वह सिर्फ और सिर्फ इस वजह से है क्योंकि उन्हें आरक्षण सुरक्षित सीट मिली हुई है। जगजाहिर तथ्य है कि यदि उन्हें आरक्षण ना मिला होता तो उनका अनुपात शायद ही पांच प्रतिशत से अधिक होता, इसमें भी कम हो सकता था। अन्य क्षेत्रों में आंकड़े यही कहते हैं। क्या आपको सिर्फ अनुसूचित जाति जनजातियों के यानी कि दलित आदिवासियों के इस आरक्षण से दिक्कत है जिसे आप खत्म करना चाहते हैं? आखिर आप वैदिक आरक्षण पर कब बोलोगे, जिसके चलते संवैधानिक आरक्षण का प्रावधान किया गया था? मिलॉर्ड, मुझे पता है आप वैदिक आरक्षण पर नहीं बोलेंगे क्योंकि आप में अधिकांश उसी वैदिक आरक्षण के चलते हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जज है। मिलॉर्ड, वैदिक आरक्षण पर भी अपना मुंह खोलिए। जज साहब, कुलपति पद पर संवैधानिक आरक्षण नहीं है तो सिर्फ वैदिक आरक्षण है। कुलपति पद पर अपर कास्ट का नब्बे दशमलव तीन तीन प्रतिशत वैदिक आरक्षण है, यानी पंद्रह प्रतिशत से भी कम अपर कास्ट ने नब्बे प्रतिशत से अधिक कुलपति के पदों पर अपना वैदिक आरक्षण बरकरार रखा है, क्योंकि इस पद के लिए संवैधानिक आरक्षण नहीं है। 5 जनवरी 2018 को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी द्वारा दी गई सूचना के अनुसार देश के चार सौ छियानवे कुलपतियों में छह एससी, छह एसटी और सिर्फ 36 ओबीसी समुदाय के थे, यानी उच्च जातियों के नब्बे दशमलव तीन तीन प्रतिशत।
और ओबीसी सात दशमलव दो तीन प्रतिशत, एससी एक दशमलव शून्य दो प्रतिशत और एसटी एक दशमलव शून्य दो प्रतिशत। यहाँ ओबीसी को अपनी आबादी का करीब आठवां हिस्सा प्राप्त है और एससी एसटी को न्यूनतम से न्यूनतम, क्योंकि उनके लिए भी यहाँ आरक्षण का प्रावधान नहीं है। मिलॉर्ड, वैदिक आरक्षण कितने हज़ार वर्ष जारी रहेगा, इस पर कुछ बोलेंगे? यह आलेख वरिष्ठ पत्रकार सिद्धार्थ रामू का है। हमने इसे उनके फेसबुक वॉल से साभार प्राप्त किया है।